Hello and welcome everyone, स्वागत है आपका मेरे official YouTube channel agriculture success point पर। और आज का जो टॉपिक है वो है secondary nutrients, ठीक है ना। कौन कौन से होते हैं secondary nutrients? कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर, ठीक है। इनके फंक्शंस की बात करेंगे, deficiency Symptoms की बात करेंगे और इनसे कौन सी Disease होती है उनकी बात करेंगे, ठीक है ना। जो एग्जाम के लिए अपने इंपॉर्टेंट हो, ठीक है ना, उनकी बात करेंगे। तो कल की जो क्लास थी उसके अंदर एक पॉइंट रह गया था, कौन सा? Deficiency Symptoms ऑफ पोटेशियम, क्योंकि इकतीस मिनट पे बंद हो गया था ना। तो अपने उनकी बात कर लेते हैं। तो पोटेशियम जो है उसकी deficiency Symptoms की बात हो रही थी कल लास्ट में, है ना। तो इसके जो deficiency Symptoms है वो कहाँ दिखाई देते हैं? ओल्ड लीव्स पे, है ना। तो अपीयर ऑन ओल्ड लीव्स, ठीक है। कहाँ दिखाई देते हैं इसके Symptoms? पुरानी पत्तियों पे दिखाई देते हैं। दूसरा पॉइंट इसमें लिख लेना कि leaf marginal will be scorching and burning, ठीक है ना। पत्तियों के जो मार्जिनल, मार्जिनल किसको बोलते हैं? जैसे ये मान लो लीफ है तो ये वाली जो जगह है वो क्या जी जली हुई दिखाई देती है अपने को ना, उसको बोल देते हैं स्क्रोचिंग एंड बर्निंग, ठीक है ना। तो ये किससे होता है? पोटेशियम की डेफिशिएंसी से होता है। तो ये दो पॉइंट उसके अंदर आप नोट कर लेना कल वाले क्लास के अंदर, ठीक है। तो आज लेक्चर को स्टार्ट करते हैं अपने secondary nutrient से। यदि आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबा देना ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए अपने बात करते हैं secondary nutrients की। secondary nutrient में पहले बात करते हैं अपने कैल्शियम की, ठीक है। कैल्शियम की बात करते हैं तो कैल्शियम क्या है? कैटायन है, ठीक है ना। और क्या होता है, ये अनकंबाइंड होता है, कंबाइंड? तो ये अनकंबाइंड होता है, सिर्फ कैल्शियम को इस टाइप से लिखा जाता है, ठीक है ना। और ये मतलब मोबाइल है या इमोबाइल है, तो ये क्या है? इमोबाइल है प्लांट्स और प्लांट्स के अंदर, ठीक है ना। अब अपने बात करते हैं जो कैल्शियम है इसके फंक्शंस की। फंक्शन की बात करते हैं तो कैल्शियम में फर्स्ट फंक्शन अपने क्या लिखेंगे कि ये किसके फॉर्मेशन करता है, रूट टिप और शूट टिप, ठीक है। इसको अपने क्या बोल सकते हैं? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू, ठीक है ना। तो क्या लिखेंगे, it help it helps in formation of root tip and shoot tip, ठीक है, किसकी फॉर्मेशन करता है ये? रूट टिप और शूट टिप की क्या करता है ये? फॉर्मेशन करता है। कौन? कैल्शियम। सेकेंड नंबर पे मैं बात करता हूँ इसके फंक्शन की, तो ये रिस्पॉन्सिबल किसके लिए होता है? आपने जो सेल वाल है उसके अंदर सुना, सेल वाल किससे बनी होती है प्लांट्स की? कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट की, है ना, ठीक है ना। किसकी बनी होती है? कैल्शियम एंड मैग्नीशियम पेक्टेट की। तो इसके अंदर क्या आ रहा है? कैल्शियम आ रहा है। तो ये किसके सेल वाल के लिए भी ये रिस्पॉन्सिबल होता है। तो लिख लेंगे it is responsible for cell wall formation. कोशिका भित्ति बनाने में भी ये बनाने के लिए भी ये उत्तरदायी होता है, ठीक है ना। ये हो जाएगा हिंदी के अंदर। थर्ड पॉइंट अपने क्या लिखेंगे इसका फंक्शन, ए, ये अब कल मैंने जैसे अपने बात कर रहे थे फास्फोरस की, है ना, तो उसके अंदर मैंने क्या लिखाया था कि it is responsible for cell division, ठीक है ना। तो कैल्शियम के अंदर मैंने क्या बोला था कि आपको वहाँ लिखना होगा cell division and cell elongation. तो अपने लिख देंगे, यदि आपसे कैल्शियम ऑप्शन ना हो तो फास्फोरस करना होता है, वरना कैल्शियम है। तो it is responsible for it is responsible for cell division and cell elongation, ठीक है। किसके लिए? सेल डिवीजन और सेल इलोंगेशन के लिए क्या होता है? रेस्पॉन्सिबल होता है। फोर्थ पॉइंट इसके अंदर इसका क्या क्या लिखेंगे कि ये जो ग्राउंडनट होती है, मूंगफली होती है, उसके अंदर बीज निर्माण में सहायक होता है सीड फॉर्मेशन में, ठीक है ना। तो इट इज रेस्पॉन्सिबल फॉर या it helps in formation of seed in groundnut. जो ग्राउंडनट है, मूंगफली है, उसके अंदर बीज निर्माण के अंदर ये क्या करता है? सहायता करता है, ठीक है ना। ये इसके चार कार्य हो गए किसके? कैल्शियम के। कौन कौन से? एक तो क्या करता है ये रूट टिप और शूट टिप का फॉर्मेशन करता है। सेकंड अपने क्या बता सकते हैं, ये सेल डिवीजन और सेल इलोंगेशन में हेल्प करता है, ठीक है। तीसरा पॉइंट अपने क्या लिख सकते हैं कि जो सेल वॉल फॉर्मेशन होती है इसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। फोर्थ पॉइंट ये क्या लिख सकते हैं, जो ग्राउंडनट है उसके अंदर सीड फॉर्मेशन के अंदर ये हेल्प करता है। ये हो गए इसके फंक्शंस। अब deficiency Symptoms की बात करते हैं, ठीक है। तो कैल्शियम की deficiency Symptoms कहाँ दिखाई देते हैं? उस चार्ट में अपने ने लिखा था, तो कहाँ दिखाई देते हैं? टर्मिनल बड पे, है ना। Deficiency Symptoms तो कहाँ दिखाई देते हैं? अपीयर ऑन और टर्मिनल बड।
कहाँ दिखाई देते हैं इसके? टर्मिनल बड पे दिखाई देते हैं सिम्टम्स, ठीक है ना, अपीयर ऑन टर्मिनल बड। ये हो गया इसका पहला। अब याद रखना, ये मान लो कोई प्लांट है, ठीक है ना, ये इसकी टर्मिनल बड है। जब कैल्शियम की कमी हो जाती है तो ये टर्मिनल बड क्या हो जाती है, सूख जाती है, या इसको बोल सकते हैं डाई हो जाती है, ड्राई हो जाती है। तो ये क्या होती है, ऐसे मुड़ जाती है ना। आपने बहुत सारे फसलों के अंदर देखा होगा कि टर्मिनल बड जो है ऐसे थी, बाद में वो क्या हो जाती है, ऐसे हो जाती है ना। तो इसको क्या बोलते हैं, हुक लाइक स्ट्रक्चर है ना, हुक बन गया। तो याद रख लेना कि कैल्शियम की डेफिशिएंसी से जो टर्मिनल बड है वो किस टाइप की हो जाती है, हुक लाइक स्ट्रक्चर हो जाती है। Terminal bud, terminal bud become hook like structure. और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, हुक लाइक स्ट्रक्चर जो है वो कौन से न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से होती है, तो कैल्शियम न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से हुक लाइक स्ट्रक्चर जो है वो बनती है। इसके बाद में अपने ये तो हो गए इसके deficiency Symptoms. अब बात कर लेते हैं इससे कौन सी Disease होती है। Disease due to deficiency, मतलब कैल्शियम की डेफिशिएंसी से कौन कौन सी Disease होती है। तो पहले मैं बात करता हूँ bitter pit, bitter pit in apple, ठीक है। बिटर पिट इन एप्पल जो सेब होता है उसके अंदर कौन सी Disease हो जाती है, बिटर पिट हो जाती है। अब एक चीज़ इस ध्यान से सुनना, बिटर पिट होती क्या है, अपने घर पे हम सुनते हैं ना मक्खी वाले सेब, वो मक्खी वाले नहीं होते, वो उसकी Disease हुई होती है, कौन सी, बिटर पिट, ठीक है ना। वो मतलब आप जब सेब के ऊपर ये धब्बे से होते हैं, ठीक है ना, इनको अपने जब सेब को छीलते हैं ना तो ये धब्बे अंदर भी दिखाई देते हैं ना, ठीक है। तो इसी को बोल देते हैं बिटर पिट Disease. तो याद रखना मक्खी वाले वो सेब नहीं बोलते, ठीक है ना, उसके अंदर Disease हुई होती है कौन सी, बिटर पिट। अब घर पे लेके आओ ना तो घर वालों को बोलना कि ये मतलब मक्खी वाले सेब नहीं, इन पे रोग हो रखा है ना, कौन सा, बिटर पिट, ठीक है। तो ये याद रख लेना, बिटर पिट Disease हुई होती है उसके अंदर। और सेकंड Disease है cavity spot, cavity spot disease in carrot. जो गाजर होती है उसके अंदर कौन सी Disease हो जाती है, कैविटी स्पॉट हो जाती है। कैविटी स्पॉट जैसे मान लो ये ठीक है, ये गाजर है, ठीक है। तो इसके अंदर आपको कई बार तो ऐसे दिखाई देंगे हुए ना, धब्बे बने हुए दिखाई देते हैं, और कई बार ऐसे जैसे छोटे छोटे धब्बे दिखाई देते हैं, ऐसे लाइन सी, ठीक है। कई बार बड़े हो जाते हैं ये धब्बे, कई बार ये छोटे छोटे धब्बे, इसी को बोलते हैं कैविटी स्पॉट। क्या बोल देते हैं इसको? कैविटी स्पॉट बोल देते हैं। आप कभी घर पे देखना, यदि कोई कैविटी स्पॉट से Disease से मतलब ख़राब हुई जो कैरेट आती है उसके अंदर ये धब्बे होते हैं, ब्लैक ब्लैक कलर के होते हैं ये, है ना, तो इनको बोल देते हैं कैविटी स्पॉट Disease, कैरेट के अंदर होती है ये, ठीक है। इसके बाद में अपने बात करते हैं थर्ड इससे Disease होती है blossom and rot. Blossom and rot, इसको बी ई आर लिख रहा हूँ, ब्लॉसम एंड रोट Disease होती है इन टोमेटो, ठीक है। टमाटर के अंदर कौन सी Disease हो जाती है? ब्लॉसम एंड रोट Disease हो जाती है। किसकी कमी से? कैल्शियम की कमी से। तो ये तीन थे, इनको अच्छे तरीके से याद कर लेना। कौन सी? बिटर पिट, ठीक है, एप्पल मक्खी वाले सेब, और cavity spot disease in carrot, और blossom and rot disease in tomato, ठीक है। इसके बाद में अपने बात करते हैं सेकेंड न्यूट्रिएंट मैग्नीशियम की। मैग्नीशियम के अंदर बस एक दो पॉइंट ही है, इसका वर्क भी एक ही है मेन इंपॉर्टेंट, जो अपनों ने वैसे कर तो लिया लेकिन इसको लिखाना ज़रूरी है। मैग्नीशियम की बात करता हूँ, मैग्नीशियम क्या है, कंबाइंड है या अनकंबाइंड है? तो ये मैग्नीशियम क्या है, अनकंबाइंड है, ठीक है ना। कैटायन है या एनायन, तो ये क्या है, कैटायन है, ठीक है ना। तो मैग्नीशियम का इंडिकेटर प्लांट क्या होता है, पोटैटो होता है, आलू। और फंक्शंस की बात करते हैं तो नाइट्रोजन की अपनों ने लिख लिया था, नाइट्रोजन में इसका फंक्शन की बात की थी कि नाइट्रोजन भी क्या होता है, कंपोनेंट होता है किसका, क्लोरोफिल एंड पोरफायरिन का, लेकिन मेन कंपोनेंट मैंने वहाँ पे बताया था कौन होता है, मैग्नीशियम होता है। तो याद रख लेना, इट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर या it is formation of chlorophyll and porphyrin, porphyrin ring, ठीक है। तो ये क्या करता है, फॉर्मेशन करता है किसी क्लोरोफिल की और पोरफायरिन की, या आप ये बोल सकते हैं कि it is main component of chlorophyll and porphyrin ring, ठीक है ना। आप अपने हिसाब से जैसे भी आपको ठीक लगता है वैसे लिख सकते हो, या ऐसे भी लिख सकते हो, it is formation of chlorophyll and porphyrin. Porphyrin ring मैंने आपको कल भी बताया था ना, क्या होता है कि बीच में मैग्नीशियम होता है और चार साइड में नाइट्रोजन जुड़े होते हैं। तो इसके अंदर मेन कंपोनेंट कौन होता है, मैग्नीशियम, और बाकी को कंपोनेंट कौन से हो जाते हैं, नाइट्रोजन हो जाता है, ठीक है। तो इसका ये एक ही फंक्शन है मैग्नीशियम का, ठीक है, formation of chlorophyll and porphyrin ring. इसके बाद में अपने बात कर लेते हैं deficiency Symptoms की। Deficiency Symptoms की बात करता हूँ, ठीक है। तो इसके deficiency Symptoms कहाँ दिखाई देते हैं, तो मैग्नीशियम को अपने किसके अंदर लिखा था, जहाँ अपनों ने प्राइमरी nutrients लिखे थे उसी के अंदर अपनों ने मैग्नीशियम को लिखा था। तो इसके Symptoms कहाँ दिखाई देते हैं, ओल्ड लीव्स पे, अपीयर ऑन ओल्ड लीव्स, ठीक है। सेकंड पॉइंट अपने क्या लिख सकते हैं, हाँ मैग्नीशियम से जब मैंने आपको वो डेफिशिएंसी वाला चार्ट कराया था ना, तो उसके अंदर मैंने दो चीज़ें बताई थी, एक क्लोरोसिस और एक इंटरवेनियल क्लोरोसिस। तो ओल्ड लीव्स के अंदर एक क्लोरोसिस किससे होती है, नाइट्रोजन से होती है। इंटरवेनियल क्लोरोसिस किससे होती है, मैग्नीशियम से होती है। न्यू लीव्स के अंदर किससे होती है, क्लोरोसिस सल्फर से होती है, और इंटरवेनियल क्लोरोसिस फेरस और मैग्नीज से होती है। तो याद रख लेना कि जो मैग्नीशियम होता है इससे कौन सी क्या हो जाती है, इंटरवेनियल क्लोरोसिस, क्लोरोसिस, ठीक है। ये थे इसके deficiency Symptoms. एक तो कहाँ दिखाई देते हैं, ओल्ड लीव्स पे दिखाई देते हैं, और इससे क्या हो जाती है, इंटरवेनियल क्लोरोसिस हो जाती है। अब बात करते हैं आगे इससे Disease कौन सी होती है, ठीक है। आगे लिख लेना Disease due to deficiency. तो पहले इससे होती है sand drown disease, sand drown disease in tobacco, ठीक है। टोबैको के अंदर कौन सी हो जाती है, हिंदी में बोलते तंबाकू, ठीक है। तो टोबैको या तंबाकू के अंदर कौन सी Disease हो जाती है, सैंड ड्राउन Disease हो जाती है। कौन सी Disease हो जाती है, सैंड ड्राउन Disease हो जाती है। किसके अंदर, टोबैको के अंदर, तंबाकू के अंदर। अब सैंड ड्राउन Disease क्या होती है कि जो पत्तियां होती है ना वो क्या होती है, हरी अवस्था में पीली होने लग जाती है, उनके किनारे जो हैं वो पीले होने लग जाते हैं और पत्तियां नीचे की तरफ मुड़ जाती है, ठीक है। यही इस यही होती है सैंड ड्राउन Disease. क्या होती है, पत्तियां हरी अवस्था के अंदर जो येलोविश कलर की हो जाती है, ठीक है, और पत्तियां नीचे की तरफ झुक जाती है, इसी को बोलते हैं sand drown disease in tobacco. और किससे होती है ये, मैग्नीशियम से होती है, ठीक है ना। इसको याद रख लेना, किससे होती है, सैंड ड्राउन Disease होती है किसके अंदर, टोबैको के अंदर, और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से ये Disease होती है। एक मिनट वीडियो देख लेता हूँ, चल रही है या नहीं चल रही।
चल तो रही है, ठीक है ना। सैंड राउंड डिजीज समझ आ गया, ठीक है, पत्तियां येलोविश कलर की हो जाती हैं। दूसरा अपने ये लिख सकते हैं कि एनिमल होते हैं ना, उनके अंदर एक डिजीज होती है, कौन सी, ग्रास टिटेनी। कौन सी हो जाती है, ग्रास टिटेनी डिजीज हो जाती है। वो किससे होती है, जिन प्लांट्स के अंदर मैग्नीशियम की कमी होती है, यदि वो प्लांट वो एनिमल खा लेता है तो उसके अंदर ग्रास टिटेनी डिजीज हो जाती है। तो इनडायरेक्टली डिजीज है वो डायरेक्ट मैग्नीशियम से नहीं हो रही है एनिमल्स के अंदर, ठीक है ना। तो ये लिख लेना आप, grass tetany disease in animal due to deficiency of magnesium in plants, ठीक है। इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। मैग्नीशियम से कौन सी डिजीज होती है, सैंड राउंड डिजीज होती है, किसके अंदर, टोबैको के अंदर। ग्रास टिटेनी डिजीज होती है, किसके अंदर होती है, एनिमल के अंदर होती है, और किसके द्वारा, due to deficiency of magnesium in plants. ये है इसके अंदर मेन मेन दो डिजीज, ठीक है, जो होती रहती है। और इसके बाद में अपने सल्फर की बात करेंगे। और क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स जो है वो इस प्लेटफॉर्म से जुड़ सके। अपने थर्ड नंबर पे बात करते हैं, लास्ट अपना जो secondary nutrient रह गया वो है सल्फर। अब सल्फर क्या है, कैटायन है या एनायन, ये आप बताइए। सल्फर क्या है, एनायन है, ठीक है ना। S O four minus two इसकी अवेलेबल फॉर्म होती है। जो सल्फर होता है ये इसका सोर्स क्या होता है, मैंने सोर्स में सल्फर को शायद लिखाया था, पता नहीं लिखाया, देख लेना। सल्फर जो है उसका सोर्स होता है ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है। तो ऑर्गेनिक मैटर जो है वो दो चीज़ का सोर्स है, एक तो नाइट्रोजन का और एक सल्फर का, ठीक है ना। नाइट्रोजन और सल्फर किससे प्राप्त होते हैं, ऑर्गेनिक मैटर से ही प्राप्त होते हैं। अब इसके फंक्शंस की बात कर लेते हैं। और ये कंबाइंड है या अनकम्बाइंड, तो ये कंबाइंड न्यूट्रिएंट है। फर्स्ट देखते हैं फंक्शन, ये क्या करता है, एमिनो एसिड जो होते हैं उनका सिंथेसिस करता है। तो सिंथेसिस ऑफ एमिनो एसिड, ठीक है। दूसरा, ये सिंथेसिस किसका करता है, ऑयल का करता है, किसके अंदर, ऑयल सीड क्रॉप्स के अंदर, ठीक है। It helps in oil synthesis in oil seed crops. जो ऑयल सीड क्रॉप्स होती है उनके अंदर क्या करता है ये ऑयल सीड, जो ऑयल सिंथेसिस होता है, सिंथेसिस को हिंदी में बोल देते हैं संश्लेषण, ठीक है, क्या बोल देते हैं, संश्लेषण बोल देते हैं। ठीक है, तो ऑयल सीड जो क्रॉप्स होती है उनके अंदर ऑयल का सिंथेसिस करता है, उनका संश्लेषण करता है। इसके बाद में थर्ड पॉइंट याद रख लेना कि सल्फर का और वर्क क्या है कि ये क्या करता है, जो एमिनो एसिड होते हैं उनकी फॉर्मेशन करता रहता है ना, सिस्टीन, ये आपने नाम सुने होंगे ना, मिथियोनिन, साइस्टीन, तो ये इसकी फॉर्मेशन भी ये सिंथेसिस करता है। इसीलिए मैंने यहाँ पे सीधे इतने लिख दिया, ये क्या करता है, ये एमिनो एसिड की जो है सिंथेसिस करता है। ठीक है, इसके बाद में याद रखना ये एक और चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, किसके लिए, इट इज़ रिस्पॉन्सिबल, से लिख रहे हैं, it is responsible for, it is responsible for synthesis of किसका करता है ये, एक तो करता है थायमिन का, ठीक है, बायोटिन का और एंड एसिटाइल कोएंजाइम। ठीक है, किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, सिंथेसिस ऑफ थायमिन, बायोटिन और एसिटाइल जो कोएंजाइम होता है उसके सिंथेसिस के लिए कौन सा न्यूट्रिएंट रिस्पॉन्सिबल होता है, तो याद रख लेना सल्फर होता है। किसके लिए, थायमिन, बायोटिन, एसिटाइल कोएंजाइम के लिए कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है, कौन सा होता है, सल्फर होता है। ठीक है, एसिटाइल कोएंजाइम, बायोटिन और थायमिन, ये तीन नाम अच्छे तरह से याद कर लेना। ठीक है, और एक एमिनो एसिड वाला पॉइंट याद रख लेना और एक ये याद रख लेना ऑयल सिंथेसिस करता है। तीन पॉइंट लिखा है ना, एक और लिख लो चलो, फोर्थ पॉइंट, ठीक है ना, कई बार मतलब उससे रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो it is responsible for pungency test, pungency and taste in many crops like किसके अंदर, जैसे ऑनियन हो गया है ना, और गार्लिक हो गया, लहसुन एंड मस्टर्ड।
इनके अंदर ये पंजेंसी एंड टेस्ट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है कौन, सल्फर। याद रख लेना इस पॉइंट को, कई बार मैंने लिखा नहीं रहा था लेकिन कई बार एग्जाम के अंदर यदि आपसे पूछ लिया जाए, ठीक है, तो आपको ये क्रॉप भी याद रखनी है। जैसे पोटेशियम लग्जरी कंजप्टिव क्रॉप्स थी ना, कौन सी, पोटैटो, शुगर केन और बनाना, ठीक है ना, इस प्रकार से ये भी याद रख लेना आप सल्फर के अंदर कौन सी है, ऑनियन, गार्लिक और मस्टर्ड के अंदर जो पंजेंसी एंड टेस्ट होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होता है, सल्फर होता है। अब सल्फर से रिलेटेड जो भी Disease है उनकी बात कर लेते हैं। इसकी डेफिशिएंसी से होती है जो disease due to deficiency. First question point आपके सामने, येलोविंग इन टी। अरे अपने डेफिशिएंसी Disease पे आगे सीधे deficiency Symptoms की बात नहीं की, तो आप लिख लेना, ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ। Deficiency Symptoms के अंदर आप क्या लिखोगे, तो सल्फर है। अब सल्फर किसके अंदर Symptoms शो करता है, नई पत्तियां होती है उनके अंदर कौन कौन से, सल्फर, फेरस, मैग्नीज, ठीक है ना, तो ये किसके अंदर, कॉपर हो गया, तो ये किसके अंदर Symptoms शो करते हैं, न्यू लिप्स के अंदर deficiency Symptoms शो करते हैं। तो लिख लेना अपीयर ऑन न्यू लिप्स, ठीक है। और नई पत्तियों के अंदर क्लोरोसिस होती है, वो भी किससे होती है, सल्फर से होती है। तो इसे याद रख लेना कि क्लोरोसिस होती है वो किससे होती है, न्यू लिप्स के अंदर, तो सल्फर से होती है। तो ये दो पॉइंट आप लिख लेना, ठीक है ना, मैंने आपको बता दिए। इससे पहले हेडिंग डाल लेना deficiency Symptoms. पहली Disease होती है इससे येलोविंग इन टी, जो चाय की चाय होती है उसके अंदर पत्तियां पीली पड़ने लग जाती है, तो वो किससे होती है, सल्फर की डेफिशिएंसी से होती है। कई बार यदि एग्जाम के अंदर आपको कंफ्यूजन करने के लिए वो पूछ लेता है येलोविंग इन लुसर्न, ठीक है, यहाँ पे मैंने येलोविंग इन टी लिखा है। येलोविंग इन लुसर्न की बात करते हैं तो वो किसकी डेफिशिएंसी से होती है, तो वो होती है बोरॉन की डेफिशिएंसी से, ठीक है। यदि लुसर्न की बात हो रही है येलोविंग Disease की, तो बोरॉन की डेफिशिएंसी से वो Disease होती है। तो इस पॉइंट को नोट लगा के लिख लेना चाहिए, वरना कल की क्लास तो बोरॉन पे ही रहने वाली है, तो उसके अंदर लिखेंगे। सेकेंड नंबर पे मैं यदि इसकी Disease की बात करूं तो इससे कौन सी Disease हो जाती है, इससे हो जाती है अकोची Disease, तो उसके अंदर आता है टॉक्सिसिटी से, ठीक है ना। और इससे रिलेटेड important Disease कौन सी है, सल्फर से रिलेटेड येलोविंग इन टी, और एक उसके अंदर हो गया, एक टॉक्सिसिटी से होती है, ठीक है, सल्फर की टॉक्सिसिटी से कौन सी हो जाती है, अकोची Disease.
अपने एक बार अकोची Disease का पढ़ लेते, क्या पता इतनी देर में याद भी आ जाए, ठीक है। अकोची Disease इन पैडी, ठीक है, इसकी टॉक्सिसिटी, टॉक्सिसिटी का मतलब हो गया अधिकता से, है ना, अधिकता से, तो सल्फर की अधिकता से कौन सी Disease हो जाती है, अकोची Disease हो जाती है। किसके अंदर, पैडी के अंदर। इससे एक मस्टर्ड के अंदर होती है, उसका नाम याद नहीं आ रहा इसकी डेफिशिएंसी से, चलो देख लेते हैं, लिख लेंगे। अकोची Disease जो है वो किसके अंदर होती है, पैडी के अंदर होती है। और ये एग्जाम का अंदर का क्वेश्चन है, PRE PG के अंदर ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। और ये किससे होती है, एच टू एस जो गैस होती है, हाइड्रोजन सल्फाइड, ठीक है, उससे ये Disease हो जाती है। मतलब ये जब फील्ड के अंदर ज़्यादा निकलने लग जाती है ना ये गैस, ठीक है, टॉक्सिसिटी से हो रही है मतलब, ठीक है, ये ज़्यादा निकलने लग जाएगी तो पैडी क्रॉप्स होती है उसके अंदर अकोची Disease होती है। अकोची Disease का मतलब ये प्लांट है, ठीक है, राइस का, ठीक है, इसके अंदर जो ये रूट्स होती है ना, तो यहाँ से ये क्या होती है, बिल्कुल ब्लैक कलर की हो जाती है, ठीक है, कैसे हो जाती है, ब्लैक कलर की हो जाती है यहाँ से, और इसी से स्मेल आने लग जाती है ना थोड़ी थोड़ी। तो ये जो ब्लैक कलर की हो रही है ना, तो ये किसकी Symptoms है, ये है अकोची Disease के, ठीक है। तो ये किससे होते हैं, एच टू एस गैस से होते हैं। और जो रूट्स होती है वो ब्लैक कलर की होने लग जाती है। जैसे ये मान लो सोइल की सरफेस है ना, तो यहाँ से, यहाँ से क्या हो जाती है, अकोची Disease हो जाती है प्लांट्स के अंदर। तो ये इसकी टॉक्सिसिटी से होने वाली Disease है, इसको याद रख लेना। और इसकी डेफिशिएंसी से कैविटी स्पोर्ट तो नहीं है, उसके अंदर आ गया। इसकी टॉक्सिसिटी से कौन सी हो रही थी वो डेफिशिएंसी से भूल गया मैं। येलोविंग होती है चाय के अंदर, लुसर्न के अंदर येलोविंग हो जाती है। मस्टर्ड से रिलेटेड है वो Disease, हाँ कप लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, याद आ गया। इससे याद रख लेना, हुक लाइक स्ट्रक्चर किससे बन रही थी लीव्स की, तो वो बन रही थी कैल्शियम की डेफिशिएंसी से, है ना, कप लाइक स्ट्रक्चर बन रही थी। लेकिन हुक लाइक और कप लाइक स्ट्रक्चर जो है वो किससे बनती है, सल्फर की डेफिशिएंसी से बनती है। किसके अंदर, मस्टर्ड्स के अंदर, ठीक है, मस्टर्ड की जो लीफ होती है तो cup like structure of leaf in mustard, ठीक है, तभी मैं सोच रहा हूँ मस्टर्ड में थी फिर भूल गया कौन सी थी, ठीक है ना। तो याद रख लेना, कप लाइक स्ट्रक्चर होती है लीफ की, वो किसके अंदर, मस्टर्ड के अंदर, तो वो किसकी डेफिशिएंसी से होती है, तो वो सल्फर की डेफिशिएंसी से होती है, ठीक है ना। ये दो Disease है, एक तो येलोविंग इन टी और एक कप लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, किसके अंदर, मस्टर्ड के अंदर। और यदि लुसर्न की बात होती है तो बोरॉन से होती है येलोविंग इन टी, येलोइंग इन लुसर्न, ठीक है। तो ये याद रख लेना, डेफिशिएंसी से कौन कौन सी होती है, एक तो येलोइंग इन टी और एक कप लाइक स्ट्रक्चर, और टॉक्सिसिटी से कौन सी हो जाती है, अकोची Disease हो जाती है, ठीक है। ये था अपना आज का secondary nutrient का टॉपिक, जिसके अंदर अपनों ने secondary nutrient के फंक्शंस पढ़े, ठीक है, इनकी deficiency Symptoms पढ़े, Disease के बारे में बात की, ठीक है ना, कौन कौन सी, और ये सारी Disease important होती है ना अपने, ये तो है न्यूट्रिएंट से होने वाली Disease, और पैथो के अंदर अपने बहुत सारी Disease पढ़ते हैं ना, उनके अंदर जैसे कवक से, कोई फंगी से हो रही है, कोई बैक्टीरिया से हो रही है ना, कोई वायरल Disease है, तो वो अलग अलग होती है। तो याद रख लेना इन पॉइंट्स को, ठीक है। और ये न्यूट्रिएंट टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। देख लेता हूँ मैं टाइम कितना बचा है, वरना कल वाले क्लास के कुछ क्वेश्चन भी कर लेंगे अपने। चलो ठीक है, क्योंकि ये दो मिनट बने हुए हैं, शायद साढ़े अट्ठाईस मिनट उनतीस मिनट की तो हो चुकी है, फिर दो मिनट में क्वेश्चन तो होंगे नहीं, ये बंद हो जाएगा फ़ोन। तो ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा देना, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ठीक है। और कल की जो क्लास है वो माइक्रो न्यूट्रिएंट पे रहने वाली है। माइक्रो न्यूट्रिएंट के दो लेक्चर रहेंगे, आठ न्यूट्रिएंट है माइक्रो, ठीक है, चार ए क्लास में और चार ए क्लास में, या ऐसे करेंगे। ब्राउन बहुत बड़ा जो फर्स्ट माइक्रो न्यूट्रिएंट है ब्राउन, ठीक है, उसके बारे में बहुत पूछा जाता है। तो शायद ऐसा भी हो सकता है कि एक लेक्चर में अपने तीन ही न्यूट्रिएंट करें और एक में पाँच कर लें, क्योंकि लास्ट वाले निकल हो गया, ठीक है, क्लोरीन हो गया, इनके मतलब एक एक दो दो पॉइंट है जो याद रखने होते हैं। मोलिब्डेनम, ठीक है, ज़्यादातर है बोरोन हो गया, जिंक हो गया, कॉपर हो गया, इनमें से माइक्रो न्यूट्रिएंट में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो कल की क्लास जो है बोरोन पे रहने वाली, और बोरोन से कम से कम मैं आपको लिखाऊंगा छः सात Disease के नाम लिखाऊंगा जो बोरोन की डेफिशिएंसी से होती है। तो थैंक यू.